तो क्या हुआ था? 1942 में क्या आए थे? सर स्टैफोर्ड क्रिप्स और उनके साथ एक सहयोगी मंत्रिमंडल का सदस्य आया था। कहां से? ब्रिटेन से आया था। कहां? भारत आया था। फिर जबकि मतलब संविधान सभा का यह प्रस्ताव रखा तो मुस्लिम लीग, जैसे मुस्लिम लीग के अध्यक्ष मेन कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना साहब। तो उनको ये बात रास नहीं आई, नहीं पसंद आई, तो उन्होंने इसका क्या किया करने लगे, विरोध वो करने लगे। जब मुस्लिम लीग विरोध करने लगी तो फिर क्या अंततः एक क्या, एक कैबिनेट मिशन भारत भेजा गया। क्या भेजा गया भारत? Cabinet mission. कहाँ भेजा गया? भारत भेजा गया। और इस कैबिनेट मिशन ने, अब देखिए, मोहम्मद अली जिन्ना तथा सभी मुस्लिम लीग क्या चाहती थी? उनका यह चाहना था कि एक अलग संविधान हो, मतलब कुल मिला के कितने संविधान हो? दो हो, एक भारत का हो और एक पाकिस्तान का हो। मतलब वो चाहते थे एक पाकिस्तान डोमिनियन का हो, एक भारत डोमिनियन का हो, इंडियन डोमिनियन और पाकिस्तान डोमिनियन का। तो जब कैबिनेट मिशन आया तो कैबिनेट मिशन ने ये पाकिस्तान वालों, मतलब जो पाकिस्तान बनाना चाहते थे, जैसे मुस्लिम लीग के सदस्य अलग राष्ट्र बनाना चाहते थे, तो मुस्लिम लीग की बातों को क्या कर दिया? ठुकरा दिया। बोले कि जो कैबिनेट मिशन आई थी उन्होंने बोला कि दो संविधान नहीं बनेंगे, लेकिन एक ही संविधान को इस तरह बनाने की बात कही कि जिससे वो मतलब किसके हितकारी रही है? मुस्लिमों की हितकारी रही। उनकी दो संविधान बनाने को तो नकार दिए, लेकिन ऐसा संविधान बनाने का प्रस्ताव उनके सामने पेश किया, मुस्लिम एक ही संविधान में ऐसा संविधान बनाने का प्रस्ताव वो किया कि उनको वो चीज पसंद आ गई मुस्लिमों, मुस्लिम लीग व्यक्तियों को। तो उन्होंने कहा चलो ठीक है, वो बात में राजी हो गए। फिर क्या हुआ, कैबिनेट मिशन की जो आया था, तो इसी कैबिनेट के प्लान के अनुसार फिर क्या हुआ, संविधान सभा का गठन किया गया। तो आइए हम देखते हैं अब संविधान सभा का गठन। संविधान सभा का गठन मतलब composition of constituent assembly. Composition of constituent assembly, संविधान सभा का गठन के बारे में। तो जो अपने यहाँ क्या आया था, कैबिनेट मिशन आया था, तो कैबिनेट प्लान के अनुसार, कैबिनेट प्लान के अनुसार ही क्या हुआ, संविधान सभा का गठन अपने यहाँ नवंबर 1946 में क्या कर दिया गया। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का निर्माण 1946 में कैबिनेट प्लानिंग के अनुसार ही कर दी गई। ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखना है। अब क्या किया गया, ये कहा गया कि टोटल इस संविधान सभा में, जैसे एक संविधान सभा सभा जहाँ मतलब व्यक्ति बैठेंगे, एक बड़ा सा हॉल जिस रूम में बहुत बहुत बड़े कमरा जहाँ व्यक्ति बैठेंगे कितने। अब देखिए तो बताएँ कि इस संविधान सभा में सदस्यों की संख्या निर्धारित कर दी, कितने सदस्य टोटल रहेंगे, बोल दिया गया कि तीन सौ नवासी टोटल सदस्य होंगे। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि संविधान सभा में सदस्यों की कुल संख्या कितनी अनुमानित की गई थी, आवंटित की गई थी, तो तीन सौ नवासी, ठीक है ना। तो तीन सौ नवासी संविधान सभा के सदस्यों की संख्या। अब इसमें से क्या किया गया, ब्रिटिश भारत के लिए, ब्रिटिश भारत के लिए जो ब्रिटिश इंडियन थे उनके लिए कितनी, मतलब दो सौ छियानवे सीट, 296 सीट आवंटित की गई थी, निर्धारित की गई थी। और जो देसी रियासत थी, देसी रियासत मतलब प्रिंसले स्टेट, जो भी प्रिंसले स्टेट थे उनके लिए क्या किया गया, प्रिंसले स्टेट के लिए कितनी का नवासी सीट क्या किए गए, निर्धारित किए गए, ठीक है ना। तो देसी रियासत के लिए नवासी सीट, देसी रियासत में मतलब जहां पे राजा रजवाड़े आते थे, है ना, छोटे छोटे प्रांत हुआ करते थे जहां का वो राजा हुआ करते थे, राजा वगैरह, तो उसी को देसी रियासत, तो उनके लिए कितनी नवासी सीट आवंटित की गई। ब्रिटिश भारत के लिए दो सौ छियानवे सीटों का निर्धारण किया गया, ठीक है ना। टोटल सीटों की संख्या कितनी रखी गई, तीन सौ नवासी। तीन सौ नवासी में से दो सौ छियानवे ब्रिटिश भारत के लिए और प्रिंसले स्टेट देसी रियासत के लिए नवासी सीट, इस प्रकार तीन सौ नवासी हो जाता है। अब यह कहा गया कि टोटल राज्य में, टोटल आप कहिए प्रोविंस में, टोटल प्रोविंस में, और कहा जाए तो टोटल प्रोविंस और टोटल प्रिंसले स्टेट में जो वोटिंग होगी, मतलब जो व्यक्तियों का चयन होगा, जैसे टोटल कितने नवासी सदस्य थे, कहां से, देसी रियासत से, प्रिंसले स्टेट से, तो इनकी किस तरह नियुक्ति की जाएगी, इनकी नियुक्ति किस प्रकार की जाएगी, वहां की मतलब किस तरह कितने नवासी सदस्यों का चयन, वहां की जनसंख्या के आधार पर इनका सिलेक्शन किया जाएगा। मतलब प्रत्येक मोटे तौर पर यह कहिए कि प्रत्येक दस लाख में एक सदस्य, जहां की दस लाख जैसे जनसंख्या पूरी हो गई तो एक सदस्य को संविधान सभा के लिए निर्वाचित कर दिया गया। फिर दस लाख संख्या दूसरे क्षेत्र में पूरी हो गई, वहां भी एक बना दिया गया। इस तरह नवासी टोटल चुने के लिए वो किया गया। अब जो ये नवासी सदस्य थे, तो इनका चयन किसके द्वारा किया जाता था? इसके चयन देसी रियासत का जो वहां का हेड हुआ करता था उसके द्वारा किया जाता था, ठीक है ना। किसके द्वारा? देसी रियासत का जो हेड होता था, प्रमुख होता था, है ना। मतलब कहा जाए कि देसी रियासत के जो प्रतिनिधि होते थे उनका चयन वहां का प्रमुख करता था। वहां का कौन करता था? प्रमुख करता था, मतलब वहां का हेड किया करता था। आप लोगों को यह बात ध्यान देनी है। अब क्या हुआ, ब्रिटिश प्रांत को तीन समुदायों में बांट दिया गया। ब्रिटिश प्रांत को तीन कम्युनिटी में बांट दिया गया। कौन कौन सी? फर्स्ट तो हो गए आपके मुस्लिम, मुस्लिम कम्युनिटी, दूसरा सिख कम्युनिटी, तीसरा जनरल मतलब सामान्य कम्युनिटी। मतलब तीन कम्युनिटी मतलब तीन समुदायों में, कम्युनिटी मीन्स समुदाय, तीन समुदायों में बांट दिया गया, मुस्लिम, सिख, सामान्य। सामान्य मतलब वो व्यक्ति जहां जिसमें मतलब मुस्लिम और सिख नहीं होते थे, उसी को हम कहते थे सामान्य, ना ही मुस्लिम ना ही सिख, ठीक है ना। तो अदर पीपल, ठीक है ना। तो ब्रिटिश भारत में तीन क्षेत्रों में बांट दिया गया। अब देखिए मुस्लिम, सिख और सामान्य। अब आप ये ध्यान रखिएगा कि समानुपातिक प्रतिनिधित्व के लिए, है ना, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के लिए समानुपातिक प्रतिनिधित्व, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के लिए, समानुपातिक प्रतिनिधित्व के लिए इन्होंने क्या किया, सिंग मतलब कहा जाए कि जो वोटिंग होगी, ये कह दिया गया जो सिखों और उसमें ये वोटिंग का मतलब मकसद बता दिया कि समानुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमणीय मत, ठीक है ना, एकल संक्रमणीय मत, ठीक है ना, तो एकल संक्रमणीय मत के आधार पर वोट होगा। एकल संक्रमणीय मत मतलब सिंगल ट्रांसफर्ड ट्रांसफरेबल वोट, ठीक है ना। तो सिंगल ट्रांसफरोड ट्रांसफरेबल वोट के रूप में क्या होगा, वोटिंग होगी, मतलब एकल संक्रमणीय मत के अनुरूप वोटिंग होगी। इसका मतलब यह हुआ कि जैसे राष्ट्रपति का चुनाव होता है, क्या हम लोग सामान्य जनता वोट देते जाती है, राष्ट्रपति का चयन करती है? नहीं, हम लोग एमपी और एमएलए बनाते हैं, मतलब जो अपने राज्यों से एमपी एमएलए होते हैं, मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट, जैसे लोकसभा और राज्यसभा के लोग वहाँ वोट देते हैं, और कौन देते हैं? MLA, member of legislative assembly, विधानसभा के लोग जाते हैं, विधायक लोग वोट देने, किसको? राष्ट्रपति को वोट देने। तो ये लोग चयन करते हैं राष्ट्रपति का। हम लोग हम लोग किसको? हम लोग एमपी एमएलए और इनको बनाते हैं, क्या कहते हैं, विधायकों को बनाते हैं, और ये लोग फिर जाके राष्ट्रपति को वोट देते हैं। मतलब इनडायरेक्ट चुनाव होता है, इलेक्शन होता है किसका? प्रेसिडेंट का। हम लोग डायरेक्ट वोट नहीं देते, जैसे प्राइम मिनिस्टर को हम लोग डायरेक्ट वोट देते हैं, चयन करते हैं, है ना। और मुख्यमंत्री सीएम का हम लोग डायरेक्ट, विधायकों का चयन हम लोग डायरेक्ट इलेक्शन कर देते हैं। लेकिन इसका एकल संक्रमणीय मत के अनुसार वोटिंग पड़ा, मतलब single transferable vote. Single transferable vote का मतलब यह हुआ, एकल संक्रमणीय मत का मतलब यह हुआ कि एक पीपल कई लोगों को वोट दे सकता था, एक व्यक्ति कई लोगों को वोट दे सकता था। जैसे इस समय हम लोग, जैसे अब आप लोगों को जब आगे राष्ट्रपति के बारे में पढ़ाऊंगा वोटिंग का सिस्टम, तो डिटेल से बताऊंगा। आप लोग इतना केवल जान लीजिए कि जैसे हम लोग एक जैसे किसी क्षेत्र का विधायक अपने यहाँ का बना दिए, फिर ये विधायक का वोट वहां एक नहीं गिना जाता। जब ये राष्ट्रपति को वोटिंग करने जाता है ना, तो इसका एक वोट नहीं गिना जाता। हमारे यहाँ की जितनी जनसंख्या है उसी बेस पर, है ना, उस बेस पर फिर आपको हम बताएंगे क्या गुणा भाग होता है, उस बेस पर क्या कई सारे वोट, मतलब लाखों में एक विधायक लाखों जनता की तरफ से मतलब वोट डालने जाता है और उसके कई सारे मतलब कई मत पड़ जाते हैं, एक आदमी ही के द्वारा कई मत पड़ जाते हैं, वोटिंग हो जाती है, ठीक है ना। तो एकल संक्रमणीय जो है सिस्टम से इसकी प्रणाली, वोटिंग की प्रणाली होती थी, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट का सिस्टम होता था। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। तो जो इसमें तीन कम्युनिटी बनाई थी, मुस्लिम, सिख और जनरल, तो ये कर दिया गया था कि जो मुस्लिम, सिख और जो जनरल थी, तो ये कर दिया गया था मुस्लिम जो कैंडिडेट खड़ा होगा तो उसको केवल मुस्लिम ही वोट डालेगा, जो सिख होगा तो उसको केवल सिख ही वोट डालेगा, जो जनरल होगा उसको केवल सामान्य व्यक्ति ही वोट डालेगा। जनरल में जैसे हिंदू वगैरह भी आ गए तो यही केवल क्या करेंगे, वोट डालेंगे, उन्हें ही ये राइट दिया गया था, ठीक है ना। अब ये चीज हो गया। अब हम देखिए संविधान सभा जो थी इसके लिए चुनाव कब संपन्न कराया गया था? 1946 में चुनाव कराया गया, इलेक्शन कराया गया। किस समय? जुलाई अगस्त के बीच। क्या? जुलाई अगस्त के बीच 1946 में ही क्या कराया गया? इलेक्शन कराया गया, चुनाव कराया गया, ठीक है ना। और ये चुनाव किसके लिए? जो ब्रिटिश इंडिया के लिए आरक्षित सीट थी दो सौ छियानवे, उसके लिए कराया गया था। और आपको मैं बता दूं, जो देसी रियासत थी प्रिंसली स्टेट, उसके लिए कितनी सीटें आवंटित थी? नवासी सीटें, लेकिन इनकी सीटें खाली रह गई थी। तो देखिए आगे हम समझते हैं, जो जुलाई अगस्त 1946 में संविधान सभा के निर्माण के लिए जो वोटिंग कराई गई व्यक्तियों के लिए वहां तो उसमें से दो सौ छियानवे में वोट में किसको कितना मिला, आइए जानते हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस, जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी, उसको 208 सीट मिली, ठीक है ना। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को, इंडियन नेशनल कांग्रेस को 208 सीट मिली, ठीक है। फिर मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग को कितनी मिली? तिहत्तर सीट मिली थी मुस्लिम लीग, है ना। जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस के इनके प्रमुख कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। मुस्लिम लीग के मेन प्रमुख कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना। तो इनको कितने? तिहत्तर सीट मिली। और जो अन्य जो स्वतंत्र खड़े थे, है ना, ना किसी की साइड, जैसे अभी भी निर्दलीय खड़े होते हैं ना वोट में, कोई भी पार्टी, ना भाजपा ना कांग्रेस ना समाजवादी ना कोई बसपा सपा, कोई भी पार्टी नहीं होती है, तो वो लोग क्या निर्दलीय खड़े हो। इसी प्रकार जो खड़े थे स्वतंत्र रूप से, इंडिपेंडेंट खड़े थे, स्वतंत्र रूप से खड़े थे, उन्हें इंडिपेंडेंट तरीके से उन्हें कितनी सीटें मिली थी? पंद्रह सीटें मिली थी। अब देखिए, अब आप लोग ये समझिए कि ये हो गया दो सौ छियानवे सीटों का चुनाव। अब जो देसी रियासत थी, प्रिंसली स्टेट, उनके लिए कितनी निर्धारित सीट थी? नवासी। तो नवासी सीट में से आपको बता दूँ कि पूरी सीटें इसमें नहीं भर पाई थी। क्यों नहीं भर पाई थी देसी रियासत जो प्रिंसली स्टेट था? क्योंकि यहाँ के रजवाड़े सोचते थे कि जब संविधान बन जाएगा तो एक स्वतंत्र राष्ट्र बना दिया जाएगा, और स्वतंत्र राष्ट्र जब बना दिया जाएगा तो फिर वहाँ प्रधानमंत्री हुआ करेंगे, मुख्यमंत्री हुआ करेंगे, तो फिर हमारा क्या काम रह जाएगा, फिर हम लोगों की तो रोजी रोटी गई, मतलब राजाओं का तो कोई काम ही नहीं रहेगा। तो इसलिए चुनाव मतलब वोटिंग करने, वोट, वोट में खड़ा होने गए ही नहीं राजा रजवाड़े, जो देसी रियासत वाले लोग थे। तो यहाँ की सीट क्या थी? खाली हो गई थी, ठीक है ना। तो ये लोग डर गए थे कि फिर भाई राजाओं को क्या कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा, राजाओं का पद ही समाप्त कर दिया जाएगा, क्योंकि फिर जब स्वतंत्र राष्ट्र बन जाएगा तो वहां प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री होगा, राष्ट्रपति होगा, इस तरह के पद क्या किए जाएंगे, बना दिए जाएंगे। तो ये चीजें था। तो इस प्रकार कुल मिलाकर संविधान सभा का चुनाव जो था तो भारत के वयस्क नागरिकों के द्वारा फिर नहीं हो पाया। वास्तव में 1938 में जवाहरलाल नेहरू जी ने कह दिया था कि एडल्ट फ्रेंचाइजी मतलब वयस्क मताधिकार होगा, लेकिन अंततः नहीं हो पाया था, क्योंकि डायरेक्ट सभी जनता मिलकर के वोट नहीं डाली थी, जितने मतलब मेंबर गए थे उसके अंदर, संविधान सभा के अंदर, तो हम डायरेक्ट सभी जनता वोट नहीं डाली थी। कौन डाला था वोट? वोट वही व्यक्ति डाला था, मतलब जो बड़े बड़े पीपल्स थे, है ना, पैसा वाले थे, वो तो डाले ही थे। उसके अलावा किस कौन डाला था वोट? जो वहां के जैसे देसी रियासत में कौन डाला था, जो वहां का प्रमुख होता था, ठीक है ना, तो वही उसका चयन करता था। जैसे ब्रिटिश, मेन कुल मिला के ब्रिटिश वाले ही किया करते थे। लेकिन एक चीज बता दूं कि जो संविधान सभा थी तो इसको मुख्य रूप से इसलिए भारत सरकार के द्वारा मतलब इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा एक्सेप्ट कर लिया गया, क्योंकि इसमें सभी वर्ग के लोग थे। इस संविधान सभा के अंदर मुस्लिम जनता भी थी, सिख जनता भी थी, पारसी जनता भी थी, ईसाई जनता भी थी, ठीक है ना, एसटी भी थे, एससी भी थे, मतलब अनुसूचित जातियां भी थी, अनुसूचित जनजातियां भी थी, सभी वर्ग के लोग इसके अंदर थे इस संविधान सभा में। मतलब जितनी तीन सौ नवासी सीटें थीं तो पूरी तो नहीं भर पाई थी, लेकिन ये कहिए कि जितने व्यक्ति थे उसमें सभी वर्ग के लोग थे। लेकिन एक चीज को बता दूं कि अगर अपवाद स्वरूप कहा जाए तो दो महान शख्सियत, एक तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से कौन नहीं थे, एम के गांधी जी नहीं थे, मतलब मोहनदास करमचंद गांधी मीन्स महात्मा गांधी नहीं थे। और दूसरी तरफ इन आपका ये मुस्लिम लीग का कौन नहीं था व्यक्ति, मोहम्मद अली जिन्ना। मोहम्मद अली कौन नहीं थे, जिन्ना साहब भी नहीं थे। किसमें नहीं थे, जो संविधान सभा थी, ठीक है ना, दो लोग नहीं थे, ना तो महात्मा गांधी थे ना मोहम्मद अली जिन्ना, और बाकी मतलब हर वर्ग के लोग इसमें क्या थे, इस संविधान सभा के अंदर गए थे। तो आगे का लेक्चर हम अगली वीडियो में डालेंगे। ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अगर नहीं किए होंगे तो लाइक कर लीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो अपना प्रत्युत्तर जरूर कमेंट बॉक्स में देंगे। धन्यवाद।